नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि 10 दिन में सेमेस्टर एग्जाम कैसे पास करें। अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, सेमेस्टर एग्जाम किस प्रकार पास करें। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिनके सेमेस्टर एग्जाम है और Objective type पेपर लगने वाला है, चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हो जिनकी सेमेस्टर एग्जाम है और Objective type पेपर है, तो वो स्टूडेंट 10 दिन के अंदर सेमेस्टर एग्जाम पास कर सकता है। जो मैं आपको स्ट्रेटजी बता रहा हूँ उसको आपको फॉलो करना है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखेंगे, आप कहीं भी इस वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि जो आपको स्ट्रेटजी बताने वाला हूं 10 दिन के अंदर आपके लिए कारगर होने वाली है। आप सेमेस्टर एग्जाम में आसानी से पास कर लेंगे। तो जितने भी स्टूडेंट है, B A, B S C, B com, B B A, B C A वाले स्टूडेंट है, तो इस वीडियो को शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। चाहे कोई भी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हो जिनका Objective type पेपर है और सेमेस्टर एग्जाम है, तो वो स्टूडेंट इस वीडियो को शेयर करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है और इस वीडियो को देखने के बाद है स्टूडेंट अपनी तैयारी स्टार्ट करता है, तो वो निश्चित रूप से है 10 दिन के अंदर सेमेस्टर एग्जाम है वो पास कर लेगा। तो जितने भी स्टूडेंट है, मेरी गुजारिश है इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप है तो उनमें शेयर ज़रूर करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं कि Shekhawati University की एग्ज़ाम उनतीस जनवरी से आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट है और स्टूडेंट के पास अभी भी 12-13 दिन का समय है। तो स्टूडेंट के लिए तैयारी करने के लिए अभी भी समय है कि 10 दिन के अंदर है स्टूडेंट है आसानी से अपने सेमेस्टर एग्ज़ाम क्लियर कर पाएगा। तो स्टूडेंट के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्टूडेंट को ये ध्यान रखना है कि आपने कौन सा सब्जेक्ट ले रखा है, आपके कितने पेपर हैं, आपका क्या सिलेबस आने वाला है और क्या पेपर पैटर्न आने वाला है। स्टूडेंट को ये बात है कम से कम ध्यान होनी चाहिए। यदि स्टूडेंट को ये नहीं पता है कि हमारा सिलेबस क्या रहने वाला है और पेपर पैटर्न किस प्रकार का रहेगा Objective type पेपर का, तो मैंने डिटेल में वीडियो भी बनाया है। तो स्टूडेंट है यदि आपको नहीं पता है कि सिलेबस क्या आएगा और पेपर पैटर्न किस प्रकार का रहेगा Objective type पेपर का, तो मैंने इस पर वीडियो भी बनाया है। तो स्टूडेंट है पहले यदि आपको नहीं पता तो वो वीडियो देख लीजिए, और जिन स्टूडेंटों को पता है तो वो स्टूडेंट है अब आगे जो मैं स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूँ उन्हें आप फॉलो करते रहिए। और स्टूडेंट के लिए दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि स्टूडेंट के पास पढ़ने के लिए आपकी एग्ज़ाम से संबंधित आपके पास पढ़ने के लिए स्टडी मटेरियल होना चाहिए, चाहे वो आपकी बुक हो या फिर नोट्स हो या फिर सीरीज हो या फिर सॉल्वर्ड पेपर हो, कोई भी चीज़ हो आपकी सेमेस्टर एग्ज़ाम से संबंधित आपको पढ़ने के लिए आपका स्टडी मटेरियल आपके पास होना चाहिए, तभी आप 10 दिन के अंदर है अपनी सेमेस्टर एग्ज़ाम है वो क्लियर कर पाएंगे। तो स्टूडेंट यदि आपके पास है अभी तक कोई भी आपके पास स्टडी मटेरियल नहीं है पढ़ने के लिए, तो आज ही आप अपने नज़दीकी शॉप से आप अपना स्टडी मटेरियल है वो ख़रीद के ले आवें। और स्टूडेंट है मेरे से पूछेंगे तो मैं आपको है सीरीज है वो प्रेफर करूँगा कि आप सीरीज़ है वो लें और स्टैंडर्ड की सीरीज़ है वो लेंगे तो और ही अच्छा है। और बहुत सारी ऐसी सीरीज़ भी आ चुकी हैं जिनमें एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस है वो दिए हुए हैं, तो स्टूडेंट उन्हें भी परचेज है वो कर सकते हैं। यदि एमसीक्यू टाइप आपको सीरीज़ नहीं मिलती है तो आप वैसे जो थ्योरी टाइप आपको सीरीज़ मिलती है तो वो आप लेके आ सकते हैं, या सॉल्वेड पेपर जो भी आपको मिलता है स्टडी मटेरियल वो आपको लेके आना है। यदि आपके पास है तो अच्छी बात है, आपको अपनी तैयारी है वो जारी रख देनी है। अब स्टूडेंट के लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात, स्टूडेंट ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा तो स्टूडेंट एक सब्जेक्ट को कम से कम डेढ़ से दो घंटा देगा, डेढ़ से दो घंटा एक पेपर को देगा। जितने भी आपके चार या पाँच पेपर हैं तो प्रत्येक पेपर को आप डेढ़ से दो घंटा आपको प्रत्येक पेपर को लगातार दस दिन तक आपको देना है। जिस दिन भी आपकी एग्जाम हो उससे पहले आपको एक पेपर की अच्छे से तैयारी करना है और उससे पहले दस दिन के अंदर आपको प्रत्येक पेपर को डेढ़ से दो घंटा आपको कम से कम देना है, ताकि स्टूडेंट की 10 दिन के अंदर तैयारी पूरी हो जाएगी। अब पूरी इसलिए हो जाएगी क्योंकि सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर के अंदर है, साइंस के अंदर है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ है, बॉटनी और जूलॉजी के अंदर है तीन तीन पेपर होते हैं। इसी प्रकार आर्ट और कॉमर्स के अंदर है प्रत्येक सब्जेक्ट के दो दो पेपर होते हैं। लेकिन सेमेस्टर एग्जाम में आपके, चाहे आप साइंस के स्टूडेंट हो, कॉमर्स के स्टूडेंट हो, आर्ट के हो, बीबीए के, बीसीए के स्टूडेंट हो, तो आपका एक ही पेपर लगेगा। जैसे साइंस में तीन पेपर लगते हैं तो आपका सेमेस्टर एग्जाम में साइंस के अंदर एक ही पेपर लगेगा, मैथ का भी एक ही होगा, फिजिक्स का भी एक होगा, केमिस्ट्री का भी एक पेपर होगा। और इसी प्रकार आर्ट और कॉमर्स के अंदर भी एक एक पेपर ही लगने वाला है। अब आपका प्रत्येक पेपर है उसके अंदर आप सिलेबस भी देख लीजिए और जो आपका पेपर है उसके अंदर चार यूनिट है और चार यूनिट में भी ज़्यादा भारी पोर्शन नहीं दिया गया है तो स्टूडेंट आसानी से चार यूनिट है वो तैयार कर सकता है। चार यूनिट के अंदर है सौ नंबर का आपका क्वेश्चन पेपर आने वाला है सौ नंबर का, तो स्टूडेंट है कम से कम भी इसमें आप सत्तर या अस्सी परसेंट है आसानी से कवर कर लेंगे दस दिन के अंदर अंदर, क्योंकि आपका Objective type पेपर रहेगा तो आपका पढ़ना किस प्रकार है, तो स्टूडेंट है जो भी आपके पास पढ़ने का मटेरियल है तो यूनिट वाइज आप स्टार्ट कीजिए। आपको पहले जो थ्योरी दी गई है तो आपको उस थ्योरी को पूरा ए से लेकर जेड तक पूरा पढ़ना है और जो भी आपके एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन बन रहे हैं तो आप उन्हें अंडरलाइन करते जाइए या अलग लिखते जाइए, ताकि आपके एमसीक्यू टाइप है पेपर है वो भी आप वहाँ पर आपका तैयार होता रहेगा और आपको याद भी होता रहेगा। यदि आप इनका बार बार रिवीजन करेंगे तो आप निश्चित रूप से आपका पेपर है सेमेस्टर एग्जाम जब भी आप देने जाएंगे तो आप यदि आपने कुछ भी पढ़ा पढ़ रखा है, आपने इससे रिलेटेड कुछ भी पढ़ा है तो आप जैसे ही क्वेश्चन पढ़ेंगे सेमेस्टर एग्जाम में तो आपको याद रहेगा कि हमने इसके बारे में ये पढ़ा था तो ये ऑप्शन हो सकता है।
और दूसरी बात यह है कि आपका जो Objective type paper आने वाला है उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो स्टूडेंट कृपया ध्यान दें कि आपका Objective type paper है वो 50 उसमें क्वेश्चन रहेंगे और 100 नंबर का पेपर रहेगा। तो स्टूडेंट कृपया ध्यान दें कि आपको Objective type है जो पेपर है उसके अंदर पूरे के पूरे 50 गोले आपको काले करने हैं। आपको क्वेश्चन आए या ना आए आपको पूरे 50 गोले हैं वो काले करने हैं, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो स्टूडेंट कृपया ध्यान दें, आपको यदि क्वेश्चन आता है तो अच्छी बात है, यदि आपको क्वेश्चन नहीं आता है तो भी आपको पूरे डेढ़ घंटे के अंदर अंदर आपको पूरे 50 गोले काले करने हैं। यदि आपको आता है या आपने जो पढ़ा है उससे रिलेटेड या से कुछ भी आपको याद है तो आपको गोला काला करना है, और याद भी नहीं है तो भी आपको गोला काला करना है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको पूरे गोले काले करने हैं। अब स्टूडेंट है अपनी ओएमआर शीट है वो ध्यानपूर्वक भरेंगे, अपने रोल नंबर है अच्छी तरीके से भरेंगे। तो अपने रोल नंबर, अपना नाम या सब्जेक्ट नेम है वो आप है ध्यानपूर्वक भरेंगे और अपने रोल नंबर है अच्छे से आपको ध्यान से भरना है अपनी ओएमआर शीट से। यदि आपको कुछ भी ओएमआर शीट में भरना आपके भरने के बारे में आपको नहीं पता है तो आप एग्जामिनर से आप वहाँ पूछ सकते हैं। और आपको जो 50 Objective type question रहेंगे तो पूरा ओएमआर शीट है आपको पूरी 50 क्वेश्चन है वो आपको हल करने हैं, आपको आए ना आए स्टूडेंट को ये बात ध्यान रखना है। तो जितने भी स्टूडेंट है कृपया ध्यान दे, आप आपको अपने प्रत्येक पेपर को है कम से कम डेढ़ से दो घंटे का समय देना है और पूरा उसको पढ़ना है एक बार। तो स्टूडेंट है कम से कम एक सब्जेक्ट को डेढ़ से दो घंटे का समय देगा। यदि आप लगातार 10 दिन इन पेपरों को डेढ़ से दो घंटा देते हैं तो निश्चित रूप से आपका जो पेपर है लगभग है 70 से 80% आप कवर कर लेंगे, क्योंकि आपका एक ही पेपर लगने वाला है, चाहे साइंस का हो या कॉमर्स वाला स्टूडेंट हो या आर्ट वाला स्टूडेंट हो, एक ही पेपर लगने वाला है और 4 यूनिट है। 4 यूनिट है तो आप अलग-अलग तरीके से इसे बांटेंगे तो यदि 100 नंबर का पेपर है तो 4 यूनिट में 25, एक यूनिट में से 25 नंबर के आपके क्वेश्चन बनेंगे। तो यदि आप एक यूनिट भी यदि आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो 25 नंबर क्लियर होंगे। यदि अच्छे से नहीं पढ़ पाते हैं तो 25 में से आप 10 या 15 नंबर तो आसानी से एक यूनिट में ले आएंगे। यदि 15 नंबर भी आप एक यूनिट में लेके आते हैं तो आपकी 4 यूनिट में लगभग आपके 60 नंबर है वो बन जाते हैं। और आपको पास होने के लिए कम से कम है 100 में से 36 नंबर ही लाने होंगे और 50 नंबर का पेपर है तो आपको 50 में से 18 नंबर ले आते हैं तो उस कंडीशन में आपका पेपर है वो क्लियर हो जाएगा। आपके कंपलसरी पेपर है जैसे कंप्यूटर का, हिंदी का पेपर है तो वो भी स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि उसमें भी पास होने के लिए आपको कम से कम 36% लाने अनिवार्य हैं, जो कि आपका 50 नंबर का पेपर है जिसमें 18 नंबर आपको कम से कम लाने होते हैं। और स्टूडेंट को जो कंप्यूटर और हिंदी का पेपर है उसको भी आपको कम से कम एक घंटा कम से कम डेली आपको 10 दिन लगातार आपको पढ़ना है। तो स्टूडेंट के लिए ये स्ट्रेटजी रहने वाली है। आपके पास जो भी स्टडी मटेरियल है कम से कम आपको डेढ़ घंटा, डेढ़ से दो घंटा आपको पढ़ लेना है।
और जो भी आप पढ़ रहे हैं उसको अंडरलाइन करते जाइए और जो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन बन रहे हैं उन्हें आप बनाते जाइए। और पेपर के अंदर ज़्यादा हार्ड टाइप के क्वेश्चन नहीं आएंगे और हार्ड टाइप के आएंगे तो भी वो किसी स्टूडेंट को नहीं आएंगे, रेयर केस में स्टूडेंट है उन्हें हल कर पाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट है कृपया ध्यान दें, आपको एक बार के लिए पूरा जो यूनिट है, चार यूनिट है, वो अच्छे से पढ़ लेना है। तो स्टूडेंट है वो कृपया अपनी एग्जाम की तैयारी के अंदर जुटे रहिए, बहुत कम दिन बचे हैं, दस दिन के अंदर आपके पास ये स्ट्रेटजी का टाइम रहने वाला है। तो दस दिन के अंदर आप इस प्रकार अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट है इस वीडियो को शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, धन्यवाद।